engineers के लिए एक बहुत ही अच्छी recruitment आ रही है, परमानेंट जॉब की recruitment आ रही है और ये आ रही है GGL यानी कि ग्रीन गैस लिमिटेड की तरफ से। एक बहुत ही अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है, बहुत ही बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है। आप लोगों ने ज़रूर इनके पेट्रोल पंप्स देखे होंगे जगह जगह अपने शहरों में, तो ये वो वाली GGL की मैं बात कर रहा हूँ। वहाँ से सेफ्टी इंजीनियर, मैकेनिकल इंजीनियर और इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के लिए वैकेंसी आ रही है, जिसमें FRESHERS अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप सेलेक्ट हो जाते हो तो आपकी सैलरी फाइव लैक्स पर एनम यानी कि आपको पाँच लाख की CTC मिलने वाली है। और मैं बता देना चाहता हूँ, फ्रेशर लेवल पे पाँच लाख की CTC बहुत ही अच्छी होती है, बहुत ही रेयर होती है, इसलिए बहुत अच्छा मौका है, हर कोई इसमें अप्लाई करे। और ये आपकी परमानेंट जॉब है, आप इसे कहीं से भी अप्लाई कर सकते हो। तो डिटेल नोटिफिकेशन के बारे में बात करेंगे, अप्लाई कैसे करना है, लोकेशन क्या होने वाली है, पोस्ट क्या है, कंपनी की प्रोफाइल क्या है, सबके बारे में बात करेंगे, कहाँ कहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं, हर चीज़ के बारे में बात करेंगे, इसीलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों, मेरा नाम है A D Singh and I welcome you all on my channel civil engineering destination, a complete solution to every civil engineer. हम रोज़ सुबह दस बजे आपके लिए प्राइवेट जॉब अपडेट और रोज़ शाम को पाँच बजे गवर्नमेंट जॉब अपडेट लाते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किया है तो, और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको आने वाली सारी जॉब नोटिफिकेशन मिल जाए। और इसी के साथ साथ आप हमें व्हाट्सएप और टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। कल आप लोगों ने एक नया रिकॉर्ड बनाया है, मैं, मैं आप सबको बात ये शेयर करना चाहूँगा। कल मैंने सुबह व्हाट्सएप ग्रुप बनाया और छः घंटे के अंदर आप लोगों ने व्हाट्सएप ग्रुप फुल कर दिया। फिर मैंने शाम को एक नया व्हाट्सएप ग्रुप बनाया और वो भी आज सुबह तक फुल हो गया है। तो अब मैं एक छठा व्हाट्सएप ग्रुप बना रहा हूँ। आई होप आप लोग उसको भी जल्द से जल्द फुल कर दोगे। तो अच्छा लगता है आप लोगों का सपोर्ट है। अगर आप लोग चाहते हो कि हम व्हाट्सएप पे ऐड होना तो मैं आपके लिए ग्रुप बनाता जाऊंगा, एज सच कुछ दिक्कत नहीं है। बाकी काफ़ी अच्छा लगता है जब आप लोग इतना सपोर्ट करते हो मुझे। तो अगर आपको सीखना है एक अच्छी सीवी कैसे बनाते हैं तो हमने आपके लिए वीडियो बना दी है। बहुत ही डिमांड आ रही थी how to make a strong CV, मैंने वीडियो बना दी है, आप लोग चाहो तो इसे देख सकते हो और अच्छी सीवी बनाना सीख सकते हो। मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आने वाली वैकेंसी में सीवी की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो अब हम बात कर लेते हैं आज की recruitment के बारे में। So this is coming from GGL Green Gas Limited, एक बहुत ही अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है, आपने बहुत ज़्यादा सुना होगा। पेट्रोल पंप्स इनके हैं, एलपीजी है इनका जो पाइप वाली होती है, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, हर एक फील्ड में है। वहाँ से engineers के लिए बेसिकली वैकेंसी आ रही है। अब जब आप इसके करियर सेक्शन में जाओगे तो आपको इस समय इसकी जितनी भी recruitment है सब मिल जाएंगी। एक चीज़ मैं साफ साफ बता देना चाहता हूँ, इसमें civil engineer के लिए जॉब कहीं नहीं है, कहीं नहीं लिखा है कि आपको सिविल होना चाहिए, बट क्योंकि ये फायर एंड सेफ्टी से रिलेटेड है, सेफ्टी कहीं ना कहीं हमारी ट्रेड से रिलेटेड है, इसीलिए इसमें सिविल वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। ऑल दो इसमें हर कोई अप्लाई कर सकता है, बीटेक किसी भी ट्रेड से किया हो आप हर इसमें अप्लाई कर सकते हो। तीन पोस्टें आ रही हैं, officer fire and safety, officer projects and operation and maintenance और ऑफिसर कॉन्ट्रैक्ट्स एंड प्रोक्यूमेंट्स। अब सब में ही FRESHERS एलिजिबल हैं। सबकी salary five lakhs per annum, five पाँच लाख की सीटीसी मिलने वाली है। फ्रेशर लेवल पे इतनी सीटीसी मिलना बहुत अच्छी बात है, बहुत ही कम लोगों को मिलती है। तो अगर आपको फ्रेशर लेवल पे इतना मिल, मिल जाता है तो समझ लीजिए आने वाले फ्यूचर में आपको कितनी ग्रोथ हो सकती है, पूरा करियर सेट हो जाएगा। जॉब लोकेशन की मैं बात कर लूँ तो ये all over UP UTTAR PRADESH रहने वाली है। आपका आगरा में, लखनऊ में, सुल्तानपुर, उन्नाव, बेसिकली उन्होंने ये चार जगह मेंशन करी है। लेकिन इसके अलावा जहाँ जहाँ इनका प्रोजेक्ट चल रहा है, जीजीएल का प्लांट है, जीजीएल का काम हो रहा है, आपको पूरे ऑल ओवर UTTAR PRADESH में वैकेंसी आपकी जॉब लोकेशन मिल सकती है, तो आपको कहीं भी पोस्टिंग दी जा सक-, दी जा सकती है। अब सबके बारे में एक एक करके डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। पहले हम डिस्कस करते हैं अपनी ट्रेड से, that is fire and safety के बारे में। तो ये आपको जब आप करियर सेक्शन में जाओगे तो आपको ये मिलेगा। आपको अप्लाई भी मैं करना साथ साथ में बता देता हूँ, आप इस पर क्लिक करो जिस पर भी क्लिक करना चाहते हो। For example officer fire and safety, जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने पूरी जॉब प्रोफाइल खुल के आ जाएगी। अब इसमें मैं आपको बता देना चाहता हूँ, इसमें आपकी सीटीसी पाँच लाख तीस हज़ार के आसपास होने वाली बहुत ही अच्छी सीटीसी है एनुअल, ठीक है। Industry oil and gas, energy, power, infrastructure. अब एजुकेशन में BE B Tech in any stream apply कर सकता है। अब सीएस हो, मैकेनिकल हो, सिविल हो, फर्क नहीं पड़ता, हर कोई इसमें अप्लाई कर सकता है। मैं आपको एक चीज़ साफ साफ बता देना चाहता हूँ बेटा, जब इतनी अच्छी कंपनी में से, इतनी बड़ी कंपनी में से जब ऐसी प्रोफाइल आया करे ना इतनी हाई सीटीसी के लिए, तो सिविल मैकेनिकल मत देखा करिए, जिस भी ट्रेड के हो अप्लाई कर दो। At the end of the day पैसा मैटर करता है, आपकी सैलरी मैटर करती है। अब अगर वो सिविल हो तो आपको एक जनरल काम करने के लिए अगर इतनी अच्छी सीटीसी मिल रही है तो मेरे हिसाब से कर लेना चाहिए, इतना मुंह नहीं देखना चाहिए। बहुत सारे बच्चों की कमेंट आती रहती है, सर मैं एक साल से फालतू बैठा हूँ, मुझे सिविल में अच्छी जॉब नहीं मिल रही है। तो कोई बात नहीं, अगर कहीं और आपको जॉब अच्छी मिल रही है तो आप वो पकड़ लो। कुछ टाइम बाद जब सिविल में जॉब मिले, जब एक्सपीरियंस हो जाए, पैसा हो जाए, तब आप वापस अपनी ट्रेड में आ सकते हो। कॉर्पोरेट सेक्टर बहुत बड़ा होता है, आप कभी भी स्विच कर सकते हो, कभी भी अपनी ट्रेड चेंज कर सकते हो। तो मैं आप सबको यही सजेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप सिविल वाले हो तो इसमें ज़रूर ज़रूर अप्लाई करो। UTTAR PRADESH वाले तो ज़रूर ही अप्लाई करें, उनके लिए तो बहुत अच्छा मौका है। बाकी आप ऑल ओवर इंडिया कहीं से भी इसमें अप्लाई कर सकते हो। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात कर लें अप्लाई कैसे करना है? तो अप्लाई करने के लिए आपको नीचे यहाँ पर अप्लाई का ऑप्शन आ रहा होगा। जब आप अप्लाई का ऑप्शन पे आओगे, आपके सामने एक फॉर्म खुल के आ जाएगा। आपको ये फॉर्म भर के भेज देना है। यहाँ पे अपना नाम, मेल एड्रेस, मोबाइल नंबर, आपकी जो भी लोकेशन है और आपका एक्सपीरियंस। एक्सपीरियंस में आपको यहाँ फ्रेशर डालना है because आप लोग फ्रेशर हो। अगर एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस भी आप लोग डाल सकते हो, जितने भी, जितना भी आपको एक्सपीरियंस है। और यहाँ पे आपको अपना रेज्यूमे अटैच करना है, इसलिए मैंने शुरू में आपको बताया था कि आप रेज्यूमे वाला वीडियो देख लो, उसके बाद हम अच्छे से रेज्यूमे बनाओ और फिर इसको भरो ताकि आपके सिलेक्शन होने के चांसेस अच्छे रहें। कोई भी पोस्ट में अगर फॉर्म भरा करो तो सिलेक्शन लेने के लिए फॉर्म भरा करो, फालतू में फॉर्म मत भरा करो, कुछ फ़ायदा नहीं है, पहले ही बताना बता दिया मैंने। यहाँ पे आपको अपना कोर्स डालना है, आपने क्या किया है, बी ई बी टेक जो भी किया हो। डिप्लोमा अच्छा इसमें एलिजिबल नहीं है, ठीक है, साफ साफ बता दिया मैंने। यूजी कोर्स किया है, पी पीजी कोर्स किया, जो भी किया है, उसके बाद आपको सबमिट कर देना है। ऐसे आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। अगर आप शॉर्टलिस्ट होते हो तो आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। होपफुली इनका जीडी भी होना है और इंटरव्यू भी होगा। कंपनी अच्छी है, इसीलिए सिलेक्शन प्रोसीजर थोड़ा टफ हो सकता है, मेरा अंदाज़ा यही है। ये तो बात हो गई हमारी सिविल वालों की, जो भी ट्रेड है उनके बारे में। अब हम स्पेसिफिक बात कर लेते हैं मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल वालों के बारे में। बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही है सब मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल के लिए भी कुछ करो, तो कुछ कर ही रहा हूँ मैं धीमे धीमे, पता चल जाएगा आपको बहुत ही जल्द। तो यहाँ जो अब पोस्ट आ रही है that is officer projects operation and maintenance. इसमें भी आपकी सैलरी सेम है, इंडस्ट्री सेम है। फंक्शनल एरिया में बता देता हूँ, SITEENGINEER, प्रोजेक्ट मैनेजर, ये SITEENGINEER मैकेनिकल वाला है, ठीक है। मैकेनिकल में भी SITEENGINEER होते हैं, कम होते हैं लेकिन हाँ होते हैं, SITEENGINEER हर जगह होता है, ठीक है। अब आपका रोल क्या होगा, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का रोल होगा। एलिजिबिलिटी में अगर आपने बी ई बी टेक कर रखा है इन इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। अगर आप फ्रेशर हो, इलेक्ट्रिकल ENGINEER हो, मैकेनिकल ENGINEER हो, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। इसमें भी अप्लाई करने का प्रोसीजर सेम है। बेसिकली आपको एक फॉर्म भरना है, अपनी सीवी अटैच करनी है और आपका फॉर्म से एक्सेप्ट हो जाएगा। अब वही जो हमारी तीसरी पोस्ट है that is officer contracts and procurements, तो इसका भी कहीं ना कहीं सेम ही प्रोफाइल है, हर चीज़ सेम है, सैलरी सेम है, फंक्शनल एरिया अलग है, वो मैं आपसे डिस्कस किए देता हूँ। That is supply chain, logistics, purchase and material. इसमें कौन कौन अप्लाई कर सकता है, तो इसमें क्वालिफिकेशंस के लिए B E B tech in in electrical, mechanical and instrumentation. तो अगर आपने इसमें बी ई बी टेक कर रखा है तो आपके लिए बहुत ही अच्छा मौका आ रहा है। और इसको भी अप्लाई करने का प्रोसीजर एकदम सेम है जैसे पहले दो पोस्टों के लिए था। आपको एक ऑनलाइन फॉर्म भर के अपना रेज्यूमे लगा के इसमें सेंड करना होगा, आपका फॉर्म एक्सेप्ट हो जाएगा।
तो तीन पोस्टें हैं, तीनों ही पोस्ट बहुत अच्छी हैं, तीनों की लोकेशन भी सेम है, तीनों की सैलरी पैकेज भी सेम है और तीनों ही FRESHERS के लिए है। तो I think हर किसी को इसमें अप्लाई करना चाहिए। फ़र्क नहीं पड़ता आप, आप सी एस से हो, मैकेनिकल से हो, इलेक्ट्रिकल से हो। पहली जो जनरल पोस्ट है उसमें हर कोई अप्लाई कर सकता है। बाकी मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल से मेरी गुजारिश है कि वो अपनी ही ट्रेड में भरें, दूसरों की ट्रेड में जो एक कॉमन ट्रेड है उसमें ना भरें, क्योंकि उसमें औरों को भरने दें ताकि सबको मौका मिलने पाए। और जो मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल की ट्रेड है उसमें तो वो भरे ही भरे, उसमें सिर्फ वही भर सकते हैं, वो ट्रेड्स तो उन्हीं के लिए है। तो I hope मुझे आपको और कुछ समझाने की ज़रूरत नहीं है इसमें। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात कर लें तो इसका जहाँ तक मुझे लग रहा है एक छोटा मोटा एग्जाम हो सकता है, या फिर आपका डायरेक्ट वॉक इन इंटरव्यू या फिर शॉर्टलिस्ट के अकॉर्डिंग आपको मार्क्स के अकॉर्डिंग हो सकता है इसका सिलेक्शन प्रोसीजर। इंपॉर्टेंट डेट्स, जल्द से जल्द recruitment होने की पूरी कोशिश करेगी जीजीएल। बहुत ही अच्छी कंपनी है, यहाँ पे काम बहुत ही तेज़ होता है, अक्सर न्यूज़ में जीजीएल का जिक्र रहता ही रह, रहता है, तो बहुत ही फेमस ऑर्गेनाइजेशन है, इसके बारे में डिस्कस करने की एज सच कुछ ज़रूरत नहीं है। सैलरी मैंने आपको बता दी है, लोकेशन मैंने आपको बता दी है, फाइनल ईयर एलिजिबल नहीं है, इस बात का ध्यान रखें फाइनल ईयर कि अगर आपके एग्ज़ाम हो चुके हैं, हाथ में रिजल्ट आ गया है, मार्कशीट आ गई है, तब आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आप थर्ड ईयर में हो, एग्ज़ाम नहीं हुए हैं या रिजल्ट नहीं आया है, तो बेटा आप अप्लाई नहीं कर सकते हो, ठीक है। जो फाइनल ईयर का होता है वो मैं अलग से आपको बता देता हूँ, हर वीडियो में फाइनल ईयर का मैं नहीं बताता हूँ क्योंकि वो लोग नहीं एलिजिबल होते हैं। तो I hope आप, मैंने आपको हर एक चीज़ समझा दी है किसको कैसे अप्लाई करना है। सो आज के लिए अभी के लिए इतना ही। Thank you and God bless all of you.